इश्वर्तनी भेत छे मंतानुए श्रोत छे इश्वर्तनी भेत छे मंतानुए श्रोत छे जगतेला विनाथूरू लावे मुखपर्ण स्मीत मधूरू इश्वर्तनी भेत छे मंतानुए श्रोत छे इश्वर्तनी भेत छे मंतानुए श्रोत छे आशावान आरीयो अशावान नारियो अशावान नारियो केम छो बेनो अशावान स्रियो नामना बेनो माटेना आविशेस कार्यक्रम्मा आप सर्वनो आवकार करूछू आजे फरीथी तमने मढता आनन थाई छे दार अठवाडिये अमेरा स्प्रद विशयव साथे अहें उपस्तित थाईये छे आजना कार्यक्रम्मा तमे जानी सक्सो के नकामी वस्तुओनो सा माटे फरिथी उप्योग कर्व जोए अने ते केवी रिते करी सकाई हुँ मानुशु के आपने दरेक जन वस्तुओनो बगाल करिये छिए तमारा विशे सुन तमने खबर छे ज्यारे हुँ रस्तावो पर्थी पसार थती होई त्यारे केटलीक जग्याए कच्राना मोटा मोटा ढगला जोवा मड़ा छे तेमा कागड होई, प्लास्टिक नी थेली, अने बाटरल्य होई, लोखणना टूकडा होई, अने सडेला खाद्य पदार्थ पण होई अने तेमाथी एटली दुर्घंद आवती होई, के नाग पन बंधकरीने पसार थावु पड़े छे हाँ, मारा घरनी आसपासना विस्तारों मा पण कोईक वार आवु जोवा मड़े छे कच्रों एकत्र करनार ज्यारे ना आवे, त्यारे कच्रानों निकाल करवो, त्या खा सेहरने माटे एक मोट्टों प्रश्ण बनी जाई छे आटलों बधों कच्रों आवे छे क्या थी? सु आ दिवसमा लोकों वधारे पड़तों बगाड करे छे हा, तमारी वाद साची छे, लोकों नी वस्ती पण वधी रही छे, अने हवे तो मुट्टा भागनी बनावटों वाप्री ने फैकी देवाई, एवा पैकिंग मां मर्ती थाई छे खाद्य पदार्थो, पीणाओ, अने रोजिना वप्राष्णी वस्तुओ पण, तेना लिदे जीवन सरल बन्यू छे, पण नकामी वस्तुओ अने कच्रामा पुष्कल वधारो थाई रहो छे हूम आनुछू, के तेने लिदे वर्तमान समय नू आधुनिक जीवन वधार एक गुच्वन भर्यू बन्यू छे साची वाद, दूर बाग्ये मोट्टा बागना लोको समझता न थी, क्या केटली मोटी समस्या छे कल्पना करो, के दूनिया भर्ना असंख्य घरो माथी, केटलो बधो कच्रो दर्रोज ठलवाई छे वास्तों मा परियावरणने माटे आ मोट्टु जोखम छे वाली बेनो, इस्वरे आपन दरेक ने, आ धर्तिनी काड़ची लेवानी जवाबदारी सोपी छे ते थी, तेना माटे कईक करवू, ते आपनी जवाबदारी छे सु तमे आ मानो छे हाँ, एटलाज माटे आजे आपने आ विशय पसंद कर्यो छे आपना वक्ता, परियावरण सबंदी वो जागरूच छे आ धर्तिने बचावा माटे आपनी रिते आपने सु करी शक्ये, ते सबंदी ते आपने दोरवनी आपसे अने नकामी वस्तुओ, अने कच्राना प्रमाणे केवी रिते ओचु करी सकाई, ते सबंदी ते वो आपने सीखव से माटे, जीवनना पाटने तमे द्यान थी सांबर सो प्रियबेनो सलाम दुनिया भरमा वस्तालोको हालमा धर्तिनू रक्षन करवा अने तेने साफ अने सुन्दर बनावानी जरुर्यात प्रत्यस जाकरूत बनिया छे दर्रोज आपने पुष्कल प्रमाण मां कच्रो नाखिये छे त्यारे आ बाबत महत्वनी बने छे अने आजे हुँआ विश्याई मां तमने थोड़ी सला आपवा मागू छु आपने गमेत्या रहता होई ए के काम करता होई ए पन दर्रोज आपने मोटा जत्थामा कच्रो उत्पादन करिये छिए आपने प्लास्टिक नी थैली, बाटलीयो, धातुना केन, काचनी बाटलीयो अने बीजो घणो कच्रो काडिये छिए पन आपने दरेके समझवानी जरूर छे क्या बध्धामा थी मोटा भगनी वस्तो फेंकवानी जरूर न थी तेने फरीथी उप्योग मलेई शकाई छे अथवा पुन प्रक्रिया करीने तेने नवु रूप आपी शकाई छे तमे कदाच री साइकलिंग शब्द सामडे होशे तेनो अर्थ छे नक्कामी वस्तो ओने फेंकी ना देता तेने फरीथी वप्राश योग्य बनावी पन आहू करवानी जरूर शी छे तेनू कारण हुँ तमने कवू दाखला तरीके प्लास्टिक नी वाद करी है तो दर्रोज दूधनी थैली के शागभाजी अने अन्य वस्तु माटे आपने प्लास्टिक नी थैली बापर ये छे परन्तु प्लास्टिक फरीथी उप्योग मा लई शकातु न थी तेनो अर्थ के ते समय अनुसार तूटी ने माटी नी साथे मिक्स थाई शक्तु न थी तेथी प्लास्टिक ना ढगला जोवा मडे छे एक समय एवो आवशे के प्लास्टिक ना ढगला थी धरती ढंकाई जशे तेनी कल्पना करो प्रिये बेनो शुतमे कदी विच्चार्यू छे के कच्रो पन धिमे धिमे जेर समान बनी जाई छे आपनी पाइपलाइन मा गणी वार प्लास्टिक नी थैली के कच्रो भराई जाई छे गणी फेक्टरी माथी पुषकल प्रमाण मा दुमाडो बार निकडे छे तेथी हवा प्रदूशित थाई छे जे आपना स्वास मा जाई छे आपना वाहनो मा थी पन दुरगंद वालो धुमाडो हवामा बढ़े छे मोट्टा शहरो मा तमे प्रदूशित हवानी गंदपार्खी शको छो अने तमारे माटे स्वास लेवानो मुष्केल बनावी दे छे वैग्ण्यानिको जे ग्लोबल वार्मिंग अत्वा वैश्विक उष्णतामानी वाद करे छे ते पन तेनुच परिणाम छे हवाना प्रदूशित नेली थे वातावरण गरम बने छे अने अवु थाई एटले हवामान बदलाई छे भयंकर पूर, वावा जोडू अने दुकाण नू एक कारण आपण छे हवाना आ प्रदूशित नी असर फुल जाड अने प्राणियों उपरपण थाई छे आपने विचारिये तेना करता वधारे तेओ सहन करे छे किटलाक वातावरण ना बदलाउसा में जीवी शक्ता न थी किटलाक नदियों मा रहला प्लास्टिक ना कच्रा ने लिधे तेमा फसाई जाई छे तेथी आ समस्या मोटी छे आज कारण ने लिधे आपने नक्कामी वस्तु अने फरीथी वप्राश योग्या बनावानी जरूर छे तेना चार महत्वना फाइदा हुं तमने कईश प्रथम कारण तेना थी पैसानी बच्चत थशे जो जुनी वस्तु अने फरीथी वप्राश योग्य बनावीशु तो दरेक समय आपने नवी वस्तु खरीदवानी जरूर पडशे नहीं। वीजु कारण, तेना थी उर्जानों बचाव थशे, जो कम्पनियोंने नवी बाटलीओ के पैकिंग ना टीन बनावानी ओची जरूर पडशे, तो गैस अने वीजुडीनी पण बच्चत थशे। त्री जु कारण, धर्ती परना कुद्रती संसा धनों जे आ वस्तुवना उत्वादन मा वप्राई छे, तेनी पण बच्चत थशे, दाखला तरी के स्कूल मा, ओफिस मा, के घर मा, आपने जे कागण वापरिये छे, ते ज्याड मा थी बने छे, जो तेना वप्राश ओछो थशे, तो ओछा जाड काप पनी जरूर पडशे, चो थू कारण, जो नक्कामा कच्रामा थी, आपने फरी थी कईक बनावी शू, तो प्रदूशन पन गटशे, जमीन मा, हवामा, अने पाणी मा पन, अने कच्रों सलगावा थी, थतो धुमाळों पन ओछो थशे, आवा बि वस्तुओनों पुन वप्राश करो छो, प्रवाही अने खाद्य पदार्थो भर्वा माटे, शुतमे बाटली के टिननों फरीथी उप्योग करो छो, आपनी आ सुन्दर धर्तीने नुकसान ना थाई, ते माटे आविशैमा आपने गणु बदू करी शकी एम छिए, आपना द्वरा अमे जानी सक्या कि सा माटे अमुक वस्तुओनों अमारे पुना वप्राश करो जो, अने पुना प्रक्रिया द्वरा तेने नवु रूप आपू जो, शुन हवे तमे अमने जणाव सो, कि अमे ते केवी रिते करी सक्या, अने कई वस्तुओने पुना प्रक्रिया वप्रास योग्यों बनावी सकाई हाँ, चोकस जो दरेक व्यक्ती जूत मां के व्यक्ती गतरी ते आ कारिय करे तो आपने ते सिद्ध करी शक्ये केटलाक शहरों मां प्लास्टिक, कागल, धात्तु अने काच मांटे अलग-अलग कच्रा पेटी मुखवामा आवे छे अने रिसाइकलिंग कम्पनियों तेने लई जाई छे तेवो तेनों फरीथी उप्योग करे छे अथवा तेमाथी कईक नबू बनावे छे केटलाक शहरों मां तो ते मांटे जुदा-जुदा रंगनी कच्रा पेटी राखवामा आवे छे जेमके कागळ अने प्लास्टिक माटे जुदा-रंगनी शागभाजी अने फड़ना कच्रा माटे जुदा-रंगनी वदेला खोराक माटे जुदा-रंगनी अने सामान्य कच्रा माटे जुदा-रंगनी खाध्य पदार्थो एटले के शाकभाजी नी छाल, पांदळा अने वदेला खोराक मा थी प्रक्रिया करीने तेनू सेंद्रिय खातर बनावा मा आवे छे चो तमारी पासे शाकभाजी उकालवानी जग्या होई तो तमारा बगीजा माटे आ उत्तम खातर बने छे तेजरी ते फरी थी उप्योग मा लई शकाई तेवी वस्तु हो एटले के रमकडा, चोपडा, कपडा, वगेरे माटे एवस थड़ो छे के जियां तेने एकत्र करवामा आवे छे अने त्यार पची जरुयात मंद लोकोने अत्वा सेवा किया संस्थावने तेनु वित्रण करवामा आवे छे तमे पन तमारा बाड़कोने नान पन थीज तेमना कपडा, चोपडियो, रमकडा, वगेरेनो फरी थी आरीते उप्योग करता शिक्वी शको छो वाली बेनो, कागर नो वप्राश ओछो करीने व्रुक्षो बच्चावा विशे पन, आपने संब्लिव, केटलीक जातीना लोकोमा ज्यारे कोईने गर बांधू होई, तो ते ओ पहला ते जग्यानी जमिनने साफ करे छे अने तेमा वच्चे आवता व्रुक्षो ने कापी नाखे छे, काप्या वगर चाली शके एवू होई, तो पन तेने कापी नाखे छे, शु तमने खबर छे, आपने जे कार्बन डायोक्साइड, स्वासो स्वास मार्फ़ते बहर कड़िये छे, ते व्रुक्षो लिया छे, अने व्रुक्षो अक्सिजन बहर काड़े छे, जेनी आपने जरूर छे, मुटा जंगलो, जाने के आ धर्ती माटे गवणी समान छे, ते थी जारे जंगलो नो नाश करवा मावे छे, त्यारे आपने अक्सिजन के चोखी हवा गुमावी दैये छे, कोई पन कारण वगर धर पर्ती पर्ती मुल्यवान व्रुक्षो नो नाश करवो ते दूखनी वाद छे, आपने पाणी नी बाबत मापन बहुज कालजी राखवी जोईए, अने शक्य होई, ते रिते तेने फरिती उप्योग मा लेव जोईए, केटलाक देश्यो माँ पीवाना पाणी नी अच्छ पाणी पन धर्ती नो एक अमुल्यख जानो छे, ते थी तेनो बगाल तो नाच थवो जोईए, बीजी एक अगत्यनी बाबत एछे, के आपने आपना बाड़कोने शिखवो जोईए, के कोई पन वस्तुनो बगाल करवा थी, अथवा तेने फेंकी देवा थी, तेमना जीव पर अने पर्यावरन पर तेनी केवी असर पड़े छे, आपने पोते पन आ बाबतनी काल जी राखीने सारो नमुनो पूरो पाणवो जोईए, नक्कामी वस्तुने नवो रूपापीने तेनो फरीथी उप्योग करवानी बाबत, तमारा कुटुमना दैनीक जीवननो एक भा हाँ, चोकस, पन ते माटे समाई अने प्रहतना बनने जरूरी छे, पन ते थई सके छे साची वाद, हुँ आ बाबतमा हवे वधारे ध्यान राखीस, अने मारा बाळकोने पन ते विशे सिख्वीस, त्यारेज अमे कुटुम तरीके साथ मलीने नक्कामी वस्तुओमा घटाडो करी सकीसु, आपना सव नामाटे आजी आ एक पड़कार छे, आवा सुन्दर साची वाद, एक वखत हुँ पन प्लास्टिक नी बाटली फेकवा जती हती, त्यांज मने एक विचार आव्यो, में ते बाटली नो ताल्यू कापी नाख्यू, आने तेनो उपर्नो भाग जमीन मा रहे एरी ते तेने बगी चामा खोसी दिदी, हवे हुँ तेमा पाणी भर अने ते पाणी धीमे धीमे भगी चाना छोड मा वया करेशे। के जे काम तेओ करता हता, तेना माटे हवे तेओनी जरूर नथी, अथवा केटलीक स्त्रियो एवु पन विचारे छे, के तेओ कोई जरीते योग्या नथी, अथवा कईच काम ना नथी, मने पन कोईक समय आवी लागणी थाई जाई छे। तदन साची वाद, मारी वाली बेनो, तमने पन कदाच, कोईक वार एवु लागतु होई, के तमे ने रूपयोगी छो। तो आजी अमे तमने खात्री करावा मागे छिए, के तमे किटला विसीष्ट छो, माटे आजना संदेश ने ध्यान थी सामभर सो। केम चो बेनो, इश्वर नी द्रस्टी माँ तमे किटला मुल्यवान छो, ते समझवा माटे हुँ तमने एक सुन्दर वार्ता कईश। आतो एक जुवान दिक्रीनी वाद छे, तेनू नाम हतु ज्यानी, अराल वर्ष्णी युवान वए, तेना लगन थाई गया, समाई पसार थातो गयो, तेम इश्वरे तेने बाळकोनों आशिर्वाद आप्यो, औने ते त्रण बाळकोनी माता बनी, आब बद्दानू करता, अने वारम वार कामने अर्थे गर्थी दूर रहता, ज्यानी ये पोताना कुटूमने सुखी करवा माटे, तेना थी बनीशके तेटलू बद्दूज कर्यू, अदपुत ग्रोहीनी तरीके, ते हम्मेशा कारियर रत रहती, रसोई बनाववी, सफाई करवी, कपडा द लिदा नाप्यू, पर ते पोतानी जातनी दरकार लेवानू बुली गए, ते वदारे बनी नोती, तेथी तेने कॉम्प्यूटर नू कईज ग्णान नोतू, अने तेथी दुनियामा सुम बनी रहिऊशे, तेनी तेने खबर नोती, पोताना कुटूमना लोकोनी कार्जी ल अक्कामी अने मुल्य वगर्नी समझवा लागी, हवे तेना बालको स्वतंत्र थाई गया हता, तेथी तेओने हवे ज्यानी नी कोई जरूर नोती, एक कार्जी लेनार माता, ग्रुहीनी, मार्कदर्शक, सलाहकार, रसोई बनावनार, यजमान अने सिक्षक तरीकेना तेना बदाज कार्योंनों हवे अन्ट आवी गयो हतो, हवे ते सुन करशे, वाली बेनों सुन आवी स्थिती थी तमे बदा परिचित छो, गणी बदी स्त्रियोंनी साथे आवु बने छे, जेम पुरुसो थोब्यावगर, पोतानी कार किर्दी, के शोख केडववामा आगल वदे छे, तेवु स्त्रियों करी शक्ती न थी, जियारे तेओ आवु करवा माटे मुक्त बने छे, त्यारे गणू मौलू थाई गयो हई छे, जो तमे पन आवी लागणी अनुभवो छो, तो तमे एकला न थी, अने जे स्त्रियों पोताने निरुप योगी, महत्व वगर्ना, अने बविश्यनी आसा वगर्ना समझे छे, तेओ माटे आजे हुम मजबुत अने क्रांती कारी संदेश लईने आवी छू, आपने बदा युवान के व्रुत होईये, शिक्षित के असिक्षित होईये, बीमार के तंदुरस्त होईये, गरिब के दनवान होईये, पन आपने बदा एक बाबत मां दिलासो मिडवी शक्ये छिये, कि इश्वर्ने माटे आपने खास छिये, आपना सर्जन हार इश्वर्ने माटे, आपने जेवा छिये तेवा, पन मुल्यवान छिये, आपनी उम्मर वत्ती होई, पहला जेवा आकर्षक ना देखाता होईये, कदाज वदी गयू होई, आपने नबला थाई गया होई, आपना चेहरा पर करचली पड़ी गई होई, कि बीजाने आपनी पहला जेवी जरूर ना होई, तो कई वादोने, इश्वर्ने माटे हजी पन आपने विशिस्ट के खास छिये, आपने इश्वर्ने माटे सामान्य नथी, स कारण के आपने जेवा चिये तेवा, इश्वर्ने आपने बनावया छे, इश्वर्नी अग्रिमताओ माँ आपने प्रथम चिये, आपने पोताने नक्कामा समझे तेनो अर्थ एवो न थी, के इश्वर पल आपना माटे तेवुज विचार चे, ज Ellerे हूमारु बायबल माच त्यारे गणीबधी जग्याए इश्वरना बीन शर्ती प्रेम वीशे वाँ चुछुुु। घीट सास्थ्रना 136 मा अध्याईनी पहलीकलम्मा लख्यू छेु। यहोवा नी स्तूती करो। केम के ते उत्तम छे। त्यानी कृपा अननंतकार तक्नार छे। શુતમે સાબળું અઈં લખ્યું છે અનંતકાર એજ રીતે યસાયના તેત્તાલિસમાં અત્યાઈની ચોથી કલમમાં ઈશવર કેછે કેમ કે તું મારી દ્રસ્ટિમાં મુલ્યવાન થયો છે તું સંમાન પામેલો છે ને મે તારા શક્તી માન છે ઈશવરને ફક્ત યુવાન મજબુત દણવાન શિક્ષિત કે પ્રખ્યાત લોકોની જરોર નથી બाइબલ માં ગણીબધી જગ્યાએ આપણે વાચીએ છે કે વીરીતે ઈશવરે નબળા અને મહતપવ વગરના લોકોની ખાસ કાર્યાને માટે પસંદ ગી કરી સોં તમે યુના ની વાત સાંબળી છે જો તમારા બાળકો સંડે શંડે શંડે આ વાર્તા સંબળી હશે લામબા વર્ષો પહેલાની આ વાદ છે ઈશવર જ્યારે તેના ખાસ લોકો એટલે પ્રભોદકોની સાથે મોડા મોડ વાદ કરતા હતા તે સમયે યુના પણ પ્રભોદક હતો ઈશવરે યુના ને નિંવે જઈને ત્યના લોકોને ઈશવરના કોપ વિશે જણાવા કહ્યું સા માટે કારણ કે તેઓ ખરાબ જિવન જીવતા અને તેમના દૂસ્ટ મારગોથી પાચા ફરશે તો ઈશવર તેઓ પર દાયા રાખી ને તેમને બચાવુશે અને જો નઈ જા જતા વહાણમાં બેસી ગયો વારતામાં આગળવધીએ તો યુના ને ઉંડા સમુદ્ર માં તોફાન દરમ્યાન નાખી દ સ્તાઓ થવા લાગ્યો તેને લાગ્યો કે હવે તેને માટે કોઈ જ આશા નથી તેથી તેને પ્રારતના કરી અને જેનો પ્રેમ સદાકા લીક છે તેમણે યુના પર પ્રેમ રાખ્યો ઇશવરે તેના ત્રફ જોયું યુના ની પ્રાર્તના સાબળી અને અન આગના દીન પ્રભોધગને માચ્લીએ કોરી જમીન પર બહાર કાડી નાખ્યો અનતે ઇશવરે યુના ને બીજી તકાપી અને તે ઇશવરને આધિન થયો ઇશવરનો સંદેશ તેને લોકો સુધી પહચાળ્યો નિણવેહના લોકોએ પસ્તાઓ કર્યો અને તેમના દુસ્ટ તેનો ઉપયોગ કર્યો જો ઇશવર નબળા અને અનાગનાતીન યુનાનો ઉપયોગ કરી શકતા હોય તો તે તમારો અને મારો પણ ઉપયોગ કરી શકે છે આપણે ભલે ગમે તેવા ખોઈએ અને ગમે તેવા કામ કર્યા હોય તો પણ આપણો રંગ જાતી હોત્દો કે આવળતો ઇશવરની દ્રષ્ટી માં કોઈ તફાવત સર્ચતા નાથી તેથી આપણે કદી પણ એક શણ માટે પણ એવું ના વિચારવુ જોઈએ કે આપણે નકામાં કે બીન ઉપયોગી છીએ ઇશવર તેમના વચણમાં કે છે કે દરીદ્રીઓ આગર સુવારતા પ્રગટ કરવા બંદીવાનોને છુટકો આંદેળાઓ માટે ઈસુ બાળક બન્યા તેમણે ગભાણમાં જંમલીતો તેમના દુન્યવી પીતા એક નમર સુથાર હતા અને સામાન્યા બરવાળોએ ઈસુના જંમની વાત સંપળી અને તેઓ તેનું બજણ કરવા બેતલેહેમની ગભાણમાં ત્યાર પછી ઈસુ મૂટા થયા અને પુક્ત ઉમરના બંતા તેમને પોતાની સેવાની શરુવાત કરી ઈસુએ બાર સામણ્ય માણસો ને પોતાના શીશ્યો તરીકે પસંદ કર્યા તેઓ તો માછી મારો અને દાણીઓ તેઓ ની પાસે કોઈ મોટી ડિગ્રી કે ખાસ સીક્ષણ નોતુ તેઓ તો નબળાઈ ધરાવનાર સરળ માનસો હતા બેનો શું આનો અર્ત તમે સમજ્યા ઈશવરના રદયમાં તમારે માટે ખાસ સ્થાન છે આપણે સ્ત્રીઓ તરીકે ઈસુના રદયમાં ખાસ થાન ધરાવીએ છે તમે ઈસુના માટે અજોડ છો શર્વ સક્તિમાન ઈશવરને કોઈ ની જરોર નથી પણ બાઈબલ જાણવે છે કે તમારા વગર ઈશવરનો આનંદ સંપૂણ થતો નથી તેથી પણ વિશેશશ કહો તો તમારા જિવંના પ્રત્યક દિવશે તે તમારું રક્ષણ કર્શે તમે કેવા દેખાઓ છો કે તમે કયું તે બાબતમાં ઈશ્વર કદી તમારી મસકરી કર્શે નઈ કદી જ નઈ કારાણ કે તે તમને પ્રેમ કરેશે મારી વાલી બેનો ઈસુ આજે પોતાના બંને હાત પ્રસારી ને તમારી રાહ જુવે છે તમારુ દોખ પીડા કે હતાસા બદ્તુજ ઈશ્વરની પાસે લાવ તમારા રદઈમાં આવવા તેમને આમંત્રણ આપો તો ઈશવરે તે સાંબળી છે તે તમને તેમની ક્રૂપાથી બરી દેશે અને તમારી અયોગ્યતાની લાગણ્યોને તેમને તેમનો પ્રેમ અને આનંદ આપશે કેતલા અત્પૂત ઈશવર તે ઈશવરમાં આપણે કેવી અત્પૂત આશા મળી આપણે ઈશવરના માટે કઈ ખાસ કરવાની જરૂ નથી આપણે માત્ર ઇશવર પર વિશવાસ કરવાનો છે કે તેમના શિરવાદોને માટે આ બારમાન્તા જેઓ પોતાને નકામા અને અયોગ્ય ગણે છે તેઓને માટે પ્રારતના મારોં હે પ્રભુતું છે તારણ હારોં ગડે મજ્બુતને કિલ્લો મારોં હે પ્રભુતું છે તારણ હારોં શાટ્રો સઈન્યાદે મુઝને બચાવે સ્થુતીને યોક્ય એક પ્રભુ પત્રવેવહર્માટે અમારુ સરનામું લખી લેસો સો સરનામું છે કાર્યક્રમ આશાવાં સ્રીયો ટરાંસ્વલ રેડ્યો ઇનિયા પોસ્ટ બોક્સ નંબર બે સુન્ય ત્રણ છો ફતે ગંજ વડોદરા પીન કોડ નંબર ત્રણ નવ સુન્ય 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 બે અમારી વેબસાઇટ છે રેડિયો એટ એટ ટુ ડાટ કોમ જો તમે ફોન દવારા અમારો સંપર કરવા માંગો છો તો અમારો કોંટેક નંબર છે નં જમામાંચે અજડે